दोस्तों, आज का video का टॉपिक है advantage of VFD means variable frequency drive के लाभ। दोस्तों, इस video में एक से लेकर पांच most important vfd drive के एडवांटेज को स्टेप बाय स्टेप discuss करेंगे। कहने का मतलब दोस्तों, यदि vfd drive के थ्रू कनेक्ट करके किसी मोटर को हम चलाते हैं तो हमको एक से लेकर पाँच most advantage vfd drive से देखने को मिलते हैं। दोस्तों, vfd drive के जो एक से लेकर पाँच मोस्ट एडवांटेज है, इसको जानने से पहले थोड़ा vfd drive के बारे में अगर जानेंगे तो हमको इसके एडवांटेज को जानने में बहुत ही सरलता होगी, बहुत आसानी से इसके लाभ हमको समझ में आएंगे। तो दोस्तों, जैसा इस हमारी ड्राइव का नाम है variable frequency drive, okay, means हमारी वीएफडी एक ऐसी ड्राइव है जो वेरिएबल फ्रीक्वेंसी के आधार पर मोटर की स्पीड को कंट्रोल करती है। ओके दोस्तों, कहने का मतलब vfd drive हमारी सप्लाई की फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल करती है, तो हमारी सप्लाई की फ्रीक्वेंसी कंट्रोल करती है, उसके कारण हमारी जो मोटर की स्पीड है वो भी हमारी कंट्रोल होती है, क्योंकि हमारी सप्लाई की फ्रीक्वेंसी अगर बढ़ेगी तो हमारे मोटर की स्पीड भी बढ़ती है, अगर हमारी सप्लाई की फ्रीक्वेंसी स्पीड अगर घटती है तो हमारी मोटर की स्पीड भी घटती है। ऐसा क्यों होता है कि दोस्तों हमारी जो फ्रीक्वेंसी एंड हमारी स्पीड के बीच में एक रिलेशन होता है। तो दोस्तों, हमारी फ्रीक्वेंसी के घटने और बढ़ने से हमारे मोटर की स्पीड कैसे घटती बढ़ती इसको हम आगे जान लेते हैं। इसके लिए हम एक डाटा तैयार किए हैं। जैसे हमारे मोटर का एक डाटा है, एक 415 वोल्ट की मोटर है, फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है, उसकी आरपीएम हमारी 1500 है। ओके, हमारी जो रिलेशन होता है हमारा फ्रीक्वेंसी और स्पीड में, उसका जो फार्मूला होता है N equal to F into one twenty divided by P, जिसमें हमारे एफ हमारी फ्रीक्वेंसी होती है, पी हमारी पोलो की संख्या। ओके दोस्तों, तो हमारी जो मोटर की स्पीड है उसको हम दो तरीके से घटा बढ़ा सकते हैं, चाहे हम पोलो की संख्या को घटा बढ़ा के स्पीड का कंट्रोल करें, चाहे हम फ्रीक्वेंसी को घटा बढ़ा के मोटर की स्पीड को कंट्रोल करें। ओके दोस्तों, तो पहले पोलो की संख्या कैसे निकलती है देख लें। पोलो की संख्या F into one twenty divided by N, तो हमारी फ्रीक्वेंसी कितना है 50, हमारा 120 फिक्स है, हमारा मोटर की आरपीएम कितना है 1500। ओके, जब इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा 6000 डिवाइडेड बाई 1500, तो हमारे को भाग देंगे तो हमारे पोलो की संख्या कितने आ जाएगी 4। ओके दोस्तों, कहने का मतलब यदि हमको 1500 आरपीएम की स्पीड चाहिए और हमारी मोटर की फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है तो हमको मोटर में 4 पोल के लिए बाइंडिंग करना पड़ेगा। ओके दोस्तों, तो हमारी जो पोल की संख्या होती है फिक्स होती है, क्योंकि हम बार बार पोलों की संख्या को घटा बढ़ा नहीं सकते। तो हमारे पास अब ऑप्शन क्या बचा कि हम फ्रीक्वेंसी को ही घटा बढ़ा के स्पीड को वेरी करें। ओके दोस्तों, तो हम इसमें जो फार्मूला, इस फार्मूले में पहले फ्रीक्वेंसी को हम रखते हैं 1। ओके, अब फ्रीक्वेंसी 1 रखते हैं, देखते हैं हमारी किस स्पीड, कितनी स्पीड आती है। फ्रीक्वेंसी 1 रख लिए, तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा 120 डिवाइडेड बाई 4। अगर इसको हल करेंगे तो मेरा आएगा 30 आरपीएम। अगर फ्रीक्वेंसी मेरी 1 रहेगी तो हमारी मोटर कितनी गति करेगी 30 आरपीएम के। अगर हम फ्रीक्वेंसी को 5 कर देंगे तो इसको जो सॉल्व करेंगे आएगा सिक्स थाउजेंड बाई फोर, और इसको जो हल करेंगे तो मेरा आएगा 150 आरपीएम। यदि फ्रीक्वेंसी को 5 सेट कर देंगे तो हमारी मोटर 150 आरपीएम गति करेगी। ओके, अब फ्रीक्वेंसी को 25 पे कर देते हैं तो इसको सॉल्व करेंगे आएगा तीन हज़ार बाई चार, और इसको जो हल करेंगे तो आ जाएगा मेरा साढ़े सात सौ आरपीएम। मतलब अगर 25 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी सेट कर देंगे तो हमारी मोटर साढ़े सात सौ आरपीएम पे गति करेगी। ओके दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं कि जब फ्रीक्वेंसी हमारी बढ़ रही है तो हमारी मोटर की स्पीड भी बढ़ रही है, ओके। और जैसे हमारी फ्रीक्वेंसी घट रही है तो हमारी मोटर की स्पीड भी घट रही है, ओके दोस्तों। अब ये क्लियर हो गया। अब इसके एडवांटेज के बारे में बात करें तो आप लोगों को बहुत अच्छे समझ में आ गया। तो लेते हैं advantage number one. Advantage number मेरा वन क्या है, यदि हम फ्रीक्वेंसी ड्राइव से किसी मोटर को रन कराते हैं तो हमारी मोटर बहुत ही स्मूथली स्टार्ट होती है। स्मूथली स्टार्ट के साथ स्मूथली स्टॉपिंग भी होती है, ओके। तो स्मूथली स्टार्टिंग और स्मूथली स्टॉपिंग का जो कॉन्सेप्ट है, ये हमारा एक्सेलरेशन एंड डी एक्सेलरेशन हमारे और फ्रीक्वेंसी ड्राइव में एक पैरामीटर होता है, एक्सेलरेशन और डी एक्सेलरेशन, ओके दोस्तों। कहने का मतलब यदि हम ड्यूअल स्टार्टर या स्टार डेल्टा स्टार्टर या रिवर्स फॉरवर्ड स्टार्टर से किसी मोटर को चलाएंगे तो हमारी मोटर बहुत ही झटके के साथ या बहुत जर्क के साथ स्टार्ट होती है, ओके दोस्तों। लेकिन यदि हम मोटर को हम vfd drive के थ्रू कनेक्ट कर चलाते हैं तो इसमें एक पैरामीटर होता है एक्सेलरेशन। अगर इसमें हम पैरामीटर में सेट कर दिए कि फाइव सेकेंड, ओके, अगर हम vfd में सेट किए पच्चीस हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी सेट किए हैं, जब पच्चीस फ्रीक्वेंसी रहेगी तो हमारी मोटर कितना रहेगी आरपीएम, साढ़े सात सौ आरपीएम, ओके। तो जब मोटर को हम ऑन कमांड देंगे तो हमारी मोटर फाइव सेकेंड में, कहने का मतलब फाइव सेकेंड में ट्वेंटी फाइव हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को अचीव करेगी। उसके साथ साथ साढ़े सात सौ आरपीएम को अचीव करने में उसको फाइव सेकेंड का समय लगेगा। ऐसा नहीं कि मोटर को ऑन कमांड दी हमारी मोटर तुरंत साढ़े सात सौ आरपीएम पे गति करने लगी। हमारी मोटर जीरो से स्टार्ट होती है, साढ़े सात सौ आरपीएम को पहुंचने में उसको लगता है फाइव सेकेंड, इसलिए हमारी मोटर बहुत ही स्मूथली स्टार्ट होती है, ओके दोस्तों। अब आता है डी एक्सेलरेशन। डी एक्सेलरेशन का मतलब यदि हम यहाँ पर फाइव सेकेंड का टाइम सेट कर दें, ओके, और हम अगर मोटर को स्टॉप कमांड दें, मतलब मोटर को हम स्टॉप करेंगे तो हमारी मोटर जो साढ़े सात सौ आरपीएम पे गति कर रही है उसको जीरो आरपीएम में आने के लिए पाँच सेकंड का समय लगेगा, इसलिए हमारी मोटर बहुत स्मूथली स्टॉप भी होती है। तो ये पॉइंट क्लियर हो गया कि हमारी मोटर अगर vfd drive थ्रू कनेक्ट कर चलाते हैं तो स्मूथ स्टार्टिंग और स्मूथ स्टॉपिंग प्रोवाइड होती है, हमको एक एडवांटेज मिलता है, ओके दोस्तों। अब लेते हैं point number two. Point number two क्या है कि पावर सेविंग। यदि vfd drive थ्रू किसी मोटर को कनेक्ट कर जाते हैं तो हमको पावर सेविंग, पावर सेविंग का मतलब एनर्जी सेविंग, एनर्जी सेविंग का मतलब बिजली बिल की सेविंग, और बिजली बिल का सेविंग मतलब हमारी मनी की सेविंग, ओके दोस्तों। हमारे जो प्लांट होते हैं दोस्तों ना, उस प्लांट में हमको कुछ ऐसे application होते हैं जिनको हमको अलग अलग स्पीड में घुमाने की जरूरत पड़ती है, कभी दो सौ आर पी एम, कभी चार सौ आर पी एम, कभी आठ सौ आर पी एम, ओके। तो यदि किसी vfd drive के थ्रू हम स्पीड को कंट्रोल कर रहे हैं तो हमारी vfd पावर का सेविंग भी करती है मोटर की स्पीड कंट्रोलिंग के साथ साथ, ओके दोस्तों। हमारा जो प्लांट होता है उसमें टू टाइप के लोड है, एक वेरिएबल टार्क लोड, एक तो फिक्स टार्क लोड। तो वेरिएबल टार्क लोड का मतलब होता है कि ये वेरिएबल टार्क लोड में स्पीड कंट्रोलिंग के साथ साथ टार्क भी मोटर का चेंज होता है। और टार्क मतलब क्या होता है, अगर जो हमारा रोटर होता है उस रोटर को घुमाने के लिए जो बल लगता है उस बल को कहते हैं टार्क। ओके, तो कहने का मतलब अगर हम स्पीड को कंट्रोलिंग करेंगे तो हमारी जो टार्क है वो भी चेंज होगा। और अगर एग्जांपल की बात की कौन सी मोटर में, जैसे सेंट्रल पंप का मोटर हो गया, H V S C system जो हमारा एच यू ब्लोअर का फैन मोटर हो गया, या हमारा एग्जॉस्ट फैन हो गया, ऐसे सिस्टम। ओके, अब आता है कि fix torque load. Fix torque load मतलब फिक्स टार्क लोड में मोटर की स्पीड कंट्रोलिंग, मतलब अगर इस मोटर की स्पीड कम कर रहे हैं या ज़्यादा कर रहे हैं तो टार्क पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, टार्क चेंज नहीं होता। अगर एग्जांपल की बात करें, जैसे होइस्ट हमारा होता है जिससे हम लोड को उठाते हैं, या ट्रैक्शन ड्राइव हो गया हमारे, जैसे क्रेन, बड़ी बड़ी क्रेनें होती हैं, या कन्वेयर हो गया, या पॉजिटिव डिसमेंटल का पंप हो गया, हमारा कंप्रेसर जो है इसी का कंप्रेसर होता है। ओके दोस्तों, तो दोस्तों कहने का मतलब अगर हमारा एक होइस्ट है, अगर उसकी कैपेसिटी है टेन टन का लोड अगर उठाएगा, ओके, अगर उसकी हम स्पीड को बढ़ाएंगे या स्पीड को कम करेंगे तो हमारा जो इसकी कैपेसिटी वो चेंज नहीं होगी होइस्ट की। अगर वो टन टेन टन का लोड ही उठाएगा, ऐसा नहीं कि उसकी स्पीड को कम कर देंगे तो टेन टन का लोड नहीं उठाएगा, उस वो सिर्फ पाँच फाइव टन का या आठ टन का लोड, ऐसा नहीं करेगा। अगर स्पीड को हम कम करें या ज़्यादा करें लेकिन उसकी कैपेसिटी चेंज नहीं होगी, हमारा टार्क चेंज नहीं होगा। ओके दोस्तों, तो देखते हैं कि हम हमारा ये जो पावर है ये कैसे सेविंग होता है, इसके लिए आगे देखते हैं। आगे इसके क्या है कि एग्जांपल के लिए हम एक मोटर लेते हैं जिसकी 415 वोल्ट की मोटर है, अगर फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है, अगर स्पीड करें तो 1500 आरपीएम, अगर पावर उस मोटर की जो है 10 एचपी है। ओके, पहले वेरिएबल टार्क लोड की मोटर ले लेते हैं। अगर हम फ्रीक्वेंसी हमारी का पचास हर्ट्ज, अगर उसको फिफ्टी परसेंट रिड्यूस करते हैं तो यानी पच्चीस हर्ट्ज करते हैं तो हमारी मोटर की जो आरपीएम पंद्रह सौ वो भी फिफ्टी परसेंट रिड्यूस हो जाएगी, मतलब साढ़े सात सौ आरपीएम हो जाएगी। ओके, तो इस मोटर में अगर हमारा जो टार्क वो कितना रिड्यूस हो जाता है, वन बाई फोर्थ ही टार्क रह जाता है, सिर्फ पच्चीस परसेंट ही टार्क रह जाएगा, साढ़े सात सौ आरपीएम। ओके, इसमें जो हमारा पावर जो उस, उस कंडीशन हमारी मोटर लेगी सिर्फ फुल पावर आठवां हिस्सा, अगर हमारी पावर मोटर, मोटर की फुल पावर कितना है दस एच पी है, तो उसका आठवां हिस्सा कितना रहेगा, सिर्फ one point two five H P ही पावर लेगी। ये हमारे one point two five H P power motor तब तक लेती रहेगी जब तक हमारी मोटर पच्चीस हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पर साढ़े सात सौ आर पी एम पर गति करती रहेगी। ओके, और इसमें अगर पावर सेविंग की बात की जाए तो हमारी मोटर की जो पावर थी दस एच पी की थी, अगर सिर्फ अभी कितना ले रही है सिर्फ one point two five H P, तो eight point seven five H P के पावर हमारा सेव होता है। कब तक सेव होता रहेगा, जब तक हमारी मोटर पच्चीस हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पर साढ़े सात सौ आर पी एम पर गति करती रहेगी। ओके, मीन्स रन करती रहेगी। अब देखते हैं हमारा फिक्स टार्क लोड पे। फिक्स टार्क लोड में जैसे हमारा अगर फ्रीक्वेंसी फिफ्टी हर्ट्ज है उसको फिफ्टी परसेंट रिड्यूस करें, पच्चीस ट्वेंटी फाइव हर्ट्ज करें, तो हमारी जो मोटर का आर पी एम होता है वो हमारा फिफ्टी परसेंट रिड्यूस होता है, मीन्स साढ़े सात सौ आर पी एम हो जाता है। ओके, अगर टार्क की बात करें इसमें टार्क चेंज नहीं होता, इसमें टार्क में कोई चेंजिंग नहीं होता। ओके, अगर इसमें पावर की बात की जाए तो हमारी मोटर जो पावर उसका हाफ नहीं लेने लगती है। अगर हमारे दस एच पी की अगर मोटर थी, अब वो उसका पावर हाफ कर देंगे तो सिर्फ फाइव एच पी का पावर लेगी, और फाइव एच पी का पावर कंजर्व तब तक करेगी जब तक हमारी मोटर साढ़े सात सौ आर पी एम पे पच्चीस हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पे गति करती रही। अगर इसमें पावर सेविंग की बात की जाए तो पहले हमारी मोटर कितनी थी दस एच पी की, अब सिर्फ फाइव एच पी का पावर कंजर्व कर रही है, तो हमारा फाइव एच पी का पावर सेव होता रहता है। ये फाइव एच पी पावर तब तक सेव होता रहता है जब तक हमारी मोटर साढ़े सात सौ आर पी एम पर पच्चीस हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी गति करते रही। ओके दोस्तों, तो आप लोग यहाँ देख रहे हैं बहुत बड़ा एक एडवांटेज होता है पावर सेविंग का। हमारा पावर सेविंग होगा तो हमारी मनी भी सेविंग होगा। ओके दोस्तों, अब लेते हैं पॉइंट नंबर तीन। पॉइंट नंबर तीन मेरा क्या है कि extend equipment life and reduce maintenance cost. कहने का मतलब दोस्तों, यदि vfd drive के थ्रू किसी मोटर को जब स्टार्ट करते हैं तो हमारी मोटर बहुत स्मूथली स्टार्ट होती है। ओके, और जब मोटर को स्टॉप करते हैं तो उस कंडीशन में हमारी मोटर बहुत स्मूथली स्टॉप भी होती है। तो जब हमारी मोटर बहुत स्मूथली स्टार्ट होगी और स्मूथली स्टॉप होगी तो हमारी जो इक्विपमेंट, हमारी जो मोटर या पंप की जो लाइफ है वो बढ़ जाती है। ओके, जब हमारी लाइफ बढ़ जाती है तो हम उसमें क्या होता है कि हमारा रिड्यूज मेंटेनेंस का मतलब मेंटेनेंस हमारा रिड्यूज होता है। ओके, क्योंकि हमको कम मेंटेनेंस करना पड़ता है तो हमारा जो मेंटेनेंस का कास्ट है वो रिड्यूज हो जाता है। ओके, इसी तरह अगर हम अगर किसी मोटर को हम vfd drive थ्रू चलाते हैं तो हम हमारी इक्विपमेंट की लाइफ बढ़ जाती है और हमारा मेंटेनेंस का कास्ट भी रिड्यूज होता है। ओके दोस्तों, अब लेते हैं पॉइंट नंबर चार। पॉइंट नंबर मेरा क्या चाह रहा है, ये प्रोटेक्शन रिलेटेड है कि यदि vfd drive से मोटर को चलाते हैं तो सभी प्रकार के फॉल्ट से प्रोटेक्शन मिल जाता है। जैसे पहला फॉल्ट क्या है कि अंडर वोल्टेज का प्रोटेक्शन मिल जाता है, दूसरा हमारा ओवर वोल्टेज, तीसरा मेरा कि फेज लॉस या फेज फेलियर प्रोटेक्शन। ओके, और चौथी अगर बात किया तो फेज करंट अनबैलेंस प्रोटेक्शन। हमारे जो फेज में अनबैलेंस के कारण किसी में अगर ये आर फेज में हमारी दस एम्पियर, वाई फेज में हमारी दस एम्पियर, लेकिन बी फेज में अगर हमारे बीस एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है, उस कंडीशन में भी हमको ये vfd motor को ट्रिप करा देती है। अब अगर पांचवा अगर बात की जाए तो ओवरलोड करंट प्रोटेक्शन, हाँ, अगर हमारी मोटर ओवरलोड होकर करंट अगर अधिक लेने उस कंडीशन हमारी हमारी vfd motor को प्रोटेक्ट करती है। और छठा हमारा है शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन। ओके, और सातवां हमारा आपका अर्थ फॉल्ट या ग्राउंड फॉल्ट प्रोटेक्शन। तो देखने को मिलता है दोस्तों, हमारी vfd एक तरह से हर प्रकार के फॉल्ट से मोटर को प्रोटेक्शन देती है। अब लेते हैं पॉइंट नंबर अगला। पॉइंट नंबर अगला मेरा क्या है कि motor tripping reason showing on the display. कहने का मतलब दोस्तों, जब मोटर हमारी ट्रिप होती है तो उस कंडीशन हमारे vfd की ड्राइव का जो डिस्प्ले होता है उस डिस्प्ले पर शो होता है कि हमारी मोटर किस कारण, किस कंडीशन में, मतलब कौन से फॉल्ट के कारण ट्रिप हुई। यदि मोटर को डुअल स्टार्टर या स्टार डेल्टा स्टार्टर या रिवर्स फॉरवर्ड किसी भी स्टार्टर से हम चलाते हैं, अगर हमारी मोटर किसी भी रीजन से ट्रिप होती है तो हमको पता नहीं चलता किस कारण हमारी मोटर ट्रिप हुई हो। हमको प्रॉब्लम को फाइंड आउट करके उसको सॉल्व करना पड़ता है, जिसमें हमको ज़्यादा समय लगता है। लेकिन अगर हमारी मोटर, अगर हम vfd थ्रू करंट के चला रहे, अगर किसी कारण से ट्रिप हुई तो यहाँ डिस्प्ले पर शो करता है कि किस कारण से हमारी मोटर ट्रिप हो गई, तो हमको प्रॉब्लम पहले ही पता चल जाता है। ओके, देखने से तो उसको हम प्रॉब्लम को तुरंत सॉल्व कर देते हैं। ओके दोस्तों, तो दोस्तों ये थे हमारे एक से लेकर पाँच vfd drive के मोड एडवांटेज के बारे में। ओके दोस्तों, तो दोस्तों यदि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। अगर चैनल पर आप लोग नए विजिट किए हैं तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब भी कीजिए। ओके दोस्तों, यदि आप लोग को मन कोई कमेंट रह गया, अगर कोई डाउट रह गया तो आप लोग कमेंट करके इसको पूछ सकते हैं कि सर ये कैसे हो रहा है। ओके तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।